So hello everyone, मेरा नाम है संकेत, आप देख रहे हो Movies in Orange में लाया हूँ DC के डिले, जो movies हुई है, उसके बारे में पूरी-पूरी details जैसे Marvel के हमने कवर की थी, जो आपको इस i button पे मिल जाएगी जाके Marvel की डिले होने वाली movies और series के बारे में जानगरी आपको वहापे मिल जाएगी और इस वीडियो में हम DC के जो officially announcement हुआ है कल रात को तो वह मैं आपको बता हूँ कि कौन सी movie कि इस release date पे अभी आने वाली है तो चलिए आएए मिल के देखते हैं DC के वह कौन कौन सी movie है जो delay हो चुकी है तो let's begin सबसे पहले Wonder Woman जिसकी बारे में मैंने पहले भी बात कर चुका हूँ कि ये delay होने वाली थी तो हो गई है जो कि जून के मैंने में हम देखने वाले थे इसी साल तो अभी इसी साल हमें 14 आउगस्ट के दिन देखने को मिलने वाली है और बहुत बैतरीन काम किया है DC ने कि भई उसको उठा के सीधे की सीधे आउगस्ट में रख दिया है क्योंकि तब तक lockdown नहीं खुलेगा हमारे यापर ऐसा मुझे लग रहा है मैं बाया मैगसीन में काफी कमाल के कुछ पोस्टर्स रेलिस किये हैं जो एक एक कर गया आप यहाँ पर देख लेना को एंडलो मेरे से रेलेटेड है करेंगा नहीं लेज़ेगा है आगे बढ़ते हैं अब ये फिल्म की तरफ दी सूसाइड स्कॉर्ड जी आ दोस्तों जैम्स गाल ये डिरेंग कर रहा है फिल्म फूरी पूरी बन के रेड़ी है सिर्फ कुछ थोड़े बहुत शूट्स बच्चे है थोड़े बहुत रिशूट्स बच्चे है इसा बोल सकते ह तो खुछ थोड़ा बहुत VFX बचा है फिर भी ये मूवी हमें अगले साल देखने को मिलने वाली है ये मूवी सेम डे जो रखी गई है उसी पर रिलीज होने वाली है 6 ओगस्ट को ये फिल्म देखने को मिलने वाली है और जेम्स गन ही बना रहे है और ये डीसी की यूनिय पर इसकी रिलीज डेट अभी तक डीसी ने इसको चुआ भी नहीं है उसी सेम डेट पर ही रिलीज होने वाली है इसकी बाद अगली फिल्म है The Badman जीया दोस्तों इस फिल्म को कौन नहीं जानता Matt Reeves इसको रिबूती कर रहे है बहुत अच्छे अच्छे concept art रिलीज होया है और एक दुखत बात यह है कि अभी जो Comic Con होने वाला था Sandy Ayer को Comic Con वो Cancel हो चुका है 55 साल में एक फर्स टाइम ऐसा हुआ है कि एक Comic Con जो की बहुत बड़ा है वो International Comic Con है वो Cancel हो चुका है तो इसी दर में हमें टीजर देखने को मिलने वाला था ऐसा लोगों का महनना था बड़ यहाँ पर मैंट्रिस ने करण फर्म किया था जो इसी साल डिसेंबर के महने में ब्राजिल का Comic Con होने वाला है तब जाके हमें बैटमेन का टीजर देखने मिलेगा तो यह जो रूमर फाइला थे कि Sandy Ayer को Comic Con में ही देखने मिलने वाला है नहीं दोस्तों यह ब्राजिल पहले आने वाली थी बस दो मैना ही डिले हुआ है इस फिल्म को लेके तो यह बहुत अच्छी बात है कि ज्यादा डिले नहीं हुआ है तो अच्छा रहेगा कि यह उसी साल रिलीज होगी 2021 में ही हमें देखने को मिलेगी तो आगे बढ़ते है अगली फिल्म है जो कि Dwayne Johnson की आप समझी गए हो मैं Black Adam की बात कर रहा हूँ यहाँ जो 2021 में ही इसकी रिलीज डेट वही रखी गई है कुछ भी चेंज नहीं हुआ है और शायद से इस साल के एंड तक इसका प्रोडक्शन चालो हो जाएगा फिर VFX का काम और फटाक से यह फिल्म बनके भी उबर के आएग इंस्टाग्राम या अधर प्लैटफॉर्म पे तो हमेशा Black Adam की बात करते हैं 2008 से इसके उपर काम चल रहा है और ड्वें जॉन सार हमेशा थैंक्स करते आ रहे हैं उन प्रोडूसर्स को कि उन्होंने इतना टाइम दिया इस फिल्म को और एक टाइम अगर इतना दिया ही है त और अगली फिल्म है The Flash जिया दोस्तो एजरा मिलर ही इसमें फ्लैश रहने वाले यह कंफर्म हो चुका है इसमें कोई भी चेंजेस नहीं होने वाले कि एजरा मिलर को निकाल के फिकेंगे और कोई नया फ्लैश इंप्रोडूस करेंगे नहीं दोस्तो ऐसा कुछ नहीं होने यह फ्लैश मोई 2022 में हमें देखने को मिलने वाली है पहली इसकी रीलिश डेट थोड़ी पहले थी अभी थोड़ी डिले होच चुकी है 2-3 मैने के आसपास डिले हुई है इसकी रीलिश डेट है अभी 3 जुलाई जिया दोस्तों यह पहले जून के मैने मैं रीलीश होने वा या फिर The Flash नाम से उसका एंजोई किया है और हमने डीवी सीरीज देखी है और फ्लैस के उपर एक मूवी देखना भी देखने लाएगा और ये भी कर दिया है जो भी इसको डिरेक्ट कर रहा है फिल्म को उन्होंने ये भी कर दिया है कि भाई ये फिल्म फ्लैश पॉइंट प देखिए अगली फिल्म है जिसकी डीले हो चुका है जिस फिल्म को वह है शेजाम 2 या दोस्तों बेस अबरी से हम फैंस लोग शेजाम के बाद शेजाम 2 का इंतजारी कर रहे थे तो एक टीज भी देदेंगे और लोग कि इसमें ब्लैक अटम लिखेगा या नहीं हो भी टी रिलीज होने वाली है और वही हमारे फ्लैस रहेंगे और बहुत अच्छी फिल्म उबर के आए ऐसा आशा करते हैं DC के जो भी फिल्म है अभी आ रही है बहुत अच्छी निकल के आ रही है और वह टाइम लाइन में फिट बैठेगी ऐसा ही वो लोग बनाएंगे और सबसे आधशी और अफरी फिल्म है एक्वामेंट टू जियां दोस्तों जैम्स मेन के बहुत भी बैतरी प्रोडक्शन और बहुत ही बैतरी डिम्रे लौटछन के बार हम फिर से देखेंगे उसी तरह से एक्वामेंट इसधे हैं 16iegenी निकुर को तो यानि 2 दीуск तो ये भी देखेंगे और हर साल 3 movies DC के release होने वाली है जो कि अगले साले से होगी तो इस साल तो Wonder Woman आगी ऐसा समझ लो इस साल Wonder Woman आगी उसके बाद अगले साल 3 movies कुन सी है उसमें से The Suicide Squad है The Batman है और उसके बाद रही Black Adam ये अगले साल देखने को मिलेगी और 2025 में हमें देखने को मिलने वाली है उसमें से पहली movie The Flash है उसके बाद Shazam 2 है और उसके बाद Aquaman यानि 3-3 movie हमें DC के तरफ से देखने को मिलेगी बहुत अच्छी बात रहेगी अगर सारी movies बहुत बैतरीन बने तो मजा आएगा देखने में और हम और आप मिलके तो देखने ही वाले उसका रहेगी तो जरूरी आने वाला है आपके लिए तब तक के लिए आपको क्या लग हम लोग ऐसे ही amazing और interesting contents लेकर आते रहे हैं तब तक के लिए देखते रहे है movies जिन